हालो फ्रेंद्स मेरा नाम है साक्षी और आज हम अपनी वीडियो में देखेंगे कि हम लोग अपकर अपने वर्ड की डोक्योमेंट को ब्लोक करना चाहते हैं मतलब कि जैसे कि हम चाहते हैं कि हमारे जो डोक्योमेंट खुले हुए हैं उसको सिर्फ पर्सन यूए यूजर से रीड आउट कर सकें उसके अंदर एडिटिंग या चेंजिस ना कर पाएं तो उसको हम लोग आज कैसे करेंगे देखते हैं चलिए स्टार्ट करते हैं हम लोग मैं स्वर्ड देखें यहां पर मैंने कुछ मैंटर टाइप किया अब क्या होता है कि मैं चाहती हूं इसके अंदर पर यूजर जो भी होगा ना उसे रीड कर लेए अडिटिंग ना करें अभी ऐसा है कि मैं एडिटिंग कर सकती हूं बट अब मुझे इसकी एडिटिंग को करना है तो बलोक करने के लिए हम यहां पर डिव्यू क्या टैप पे जाएंगे रीव्यू टैप का जो हमारा आ यह पला है प्रोटेटिंग देखें इस बटन के अंदर हम यहां करेंगे रिस्ट्रिक्ट एडिटिंग भी आम मेरी एडिटिंग को रिस्ट्रिक करा दीजए क कि कोई भी changes नहीं कर पाएगा वो सिर्फ उसको read only रखेगा read कर सकता है यहां से हम करेंगे yes start and forcing protection कि आप इस protection को start कर देजिए अब यहां से क्या होगा मैंने इसके अंदर कोई भी password डा दिया अब यह password आप तोनों same रखेंगे इसमें changes आप नहीं करेंगे ठीक है अभी अब मैंने एंटर किया बड़ कुछ भी फरकने पड़ा आप इसके status बार में देखें आपको बोल रहा है this modification is not allowed because the selection is locked आपके जो यह selection है वो इस करना है यहां पर जाएंगे stock protection यहां पर आप वही password फिर से एंटर करेंगे अब क्या है changes आप कर सकते हैं इस तरह से हम लोग किसी भी अपनी फाइल को किसी भी अपने documents को block कर सकते हैं through blocking के लिए restriction लगा कि तो वह से क्या होगा आपका matter जोगा ब्लोक हो जाएगा तब तक जब तक उसके अंदर आप editing नहीं करना चाहेंगे तो इसके अंदर इतना ही बाकी की वीडियो में हम आपको next बताते हैं कि macro की recording हम लोग कैसे करेंगे तो अगर आपको वीडियो पसंद आए तो आप उसे लाइक और शेयर करना ना भूलिए और अनदर वीडियो के लिए आप हमारी website पे विजिट करेंगे और हमारी website है www.asana. hana.com के गाइस थैंक यू